गोवर्धन राधाकुंड परिक्रमा मार्ग के हरीपुरा में पुरानी रंजिश के चलते दो पक्षों में विवाद हो गया और इस संघर्ष में प्रदीप योगी का आरोप है कि बुधवार देर शाम वो अपने दरवाजे पर खड़ा था, तभी पड़ोस के रहने वाले युवक सोनू ने अपने दो साथियों के साथ मोटरसाइकिल से आते हुए उसमें टक्कर मार दी। प्रदीप योगी के अनुसार तीनों युवकों ने शराब पी रखी थी, इसलिए वो चुप रहा। कुछ समय बाद वो तीनों वापस आए, जिसमें सोनू ने जान से मारने की नीयत से साथ लाए तमंचे से दो फायर कर दिए, जिससे वो बाल बाल बच गया। प्रदीप योगी ने सोनू और उसके दो अज्ञात साथियों के खिलाफ थाना गोवर्धन में तहरीर दी। प्रदीप योगी ने बताया कि उक्त युवक पूर्व में भी झगड़ा कर चुका है। स्थानीय महिला राजीव ने गोली चलने की बात को झूठ बताया। थाना प्रभारी प्रदीप कुमार ने बताया कि तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, सत्यता के आधार पर जांच कर कार्रवाई की जाएगी।
जी क्या घटना हुई वहाँ पर?
मैं रोटी बना रही थी बाहर अंदर, तो है ना ये खाना खा के बाहर टहलने अब आए थे बाहर दरवाजे पे, इतने में फायर हो गई दो।
किन लोगों ने फायर की थी?
फायर गली में रहते हैं जिनसे सोनू और आकाश।
क्या नाम है उनका? जैसे कि वहाँ पर अगर कोई पुराना कोई मामला हो लेकर कोई मामला चल रहा हो, उस वजह से अगर वहाँ पर मौजूद हुए आए हों, क्या हो मैटर है वो?
वही थे।
नाम क्या है आपका?
ज्योति। साथ में दो आदमी और थे वही। दिन में हुआ है, रात में नहीं हुआ।
क्या हुआ दिन में? क्या हुआ था
दिन? अभी शाम को हुआ है ये, मतलब यहाँ पे फायर चली थी, जो दो फायर चली थी, जो वो सबको पता आस पास में, और है ना दो फायर चली थी और सबने देखा है।
क्या हुआ था? अच्छा, किसके ऊपर हुई थी फायर?
इन पे हुई थी। प्रदीप गोस्वामी।
आपने देखा था उनको? अच्छा, फायर करने के बाद फिर क्या हुआ?
फिर ये अंदर आ गए, फिर पुलिस वाले को फोन मिलाया ना, पुलिस वालों को फोन मिलाया,
पुलिस पहुंच गई?
पुलिस वाले पहुंचे वहाँ पे।
फिर उसके बाद
पहुंचे तो वो वहाँ से फरार हो लिए थे, फिर इन्हें ये यहाँ पे ले आए।
अभी आपने थाने में तहरीर दे दी? हाँ, रिपोर्ट दे दी। ठीक है।
देखा यहाँ पर पब्लिक बहुत लट्ठों को ले लेके खड़ी हुई थी। पहले गाड़ी जाके घर खड़ी करी, फिर घर में आया मैं, मगर हाथापाई नहीं किसी ने भी नहीं, मगर गाड़ी बंदे आए थे दो गाड़ी, उन्होंने बुलाए थे। फिर थोड़ी देर बाद देखता हूँ पुलिस वाले भी उन्होंने बुला लिए। फिर उसके बाद में
असली मामला कुछ है क्या है? मतलब क्या मामला क्या है असली?
किस बात को लेकर यहाँ झगड़ा हुआ?
झगड़ा हो रहा है।
मैं जब आया था उस समय लट्ठों को ले लेके खड़े हुए थे, इसके घर में लट्ठे थे।
तो आपने आकर देखा तो पता तो चला हुआ किस बात पे विवाद हो रहा है?
यही तो नहीं मालूम पड़ा सर, इसीलिए तो
नहीं। कुछ गोली लगने की भी बातें यहाँ हो रही हैं, गोली चलने की बातें हो रही है, कितनी सच्चाई है?
फायरिंग में भाई एक बात सुनो, फायरिंग में तुम्हारे कान में आई और हमारे कान के कान में नहीं आई।
आप
घर में होंगे? नहीं, गोली अगर काऊ के घर में अंदर जा।
महाराज क्या नाम है आपका?
महाराज है संकट।
क्या घटना हुई यहाँ पर, ये लोग बता रहे हैं फायरिंग वगैरह कुछ हुई?
देखो आवाज़, मैं तो बाहर से निकले और यहाँ आवाज़ आई है, तुरंत आया हूँ बाहर। एक बार नहीं दो बार आई है, दो बार बाहर हमारे भगत आए, हम तो भक्तन में लग रहे, मैंने आवाज़ कहाँ से आई भटकना की सी, देखा दो फायर भाई।
नहीं वैसे यहाँ पर इनका आपसी विवाद कुछ
ना साहब, वो तो ना पता आगे की, तो हम तो आम है चले जाए।